टेन क्लास आज स्टार्ट करते हैं chapter number five NCERT book से। काफ़ी ज़्यादा मेन चैप्टर होता है, बिल्कुल नया चैप्टर है, कभी इसके बारे में कभी आपने पढ़ा नहीं होगा। तो चैप्टर का नेम है arithmetic progression, chapter number five. आज फर्स्ट वीडियो है, कुछ भी आपका मिस नहीं हुआ है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में arithmetic progression में आपको सीरीज़ कुछ दे रखे होंगे, सीरीज़ में कुछ नंबरों का ऑर्डर लिखा होगा, वहाँ पे कॉमा लगा के मतलब कई नंबर लिखे होंगे, उसको सीरीज़ बोल देते हैं। उसमें कुछ भी ऑर्डर हो सकता है तो उसको सीरीज़ बोल देते हैं। लेकिन पार्टिकुलर एक ऑर्डर ऐसा हो जिसमें हर एक कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स में डिफरेंस बराबर हो, हर एक कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स में डिफरेंस अगर बराबर होगा तो उसको बोलेंगे एपी। तो देखते हैं इसमें क्या क्या दे रखा है। मैं बताता हूँ कि एग्जाम्पल मैंने नोट कर रखी है, यहाँ पे कुछ सीरीज़ मैंने नोट कर ली है। एक फर्स्ट सीरीज़ आपको दिखा रहा हूँ जिसमें कुछ नंबर दिख रहे होंगे आपको one comma two comma three comma four comma five comma six comma seven comma, इस तरह से आगे भी और नंबर आएंगे जो मैं लिखे नहीं है। तो ये एक सीरीज़ है। अब ये देखते हैं कि अगर इनके कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स के बीच डिफरेंस अगर सेम आता है एडिशन या सब्ट्रैक्शन में, तो देखते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं इनमें डिफरेंस निकालेंगे कैसे। तो डिफरेंस निकालने का तरीका ये है कि मैंने बोला आपको लेना कैसे डिफरेंस है, कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स में डिफरेंस लेना है। तो यानी कि स्टार्टिंग के टू टर्म्स में अगर डिफरेंस लेंगे तो दो में से एक घटाएंगे तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अगले दो नंबर लेते हैं, थ्री में से देखते हैं टू घटाते हैं तो कितना आ गया, वन आ गया। अगला लेते हैं फोर में से तीन घटाते हैं, वन आ गया। ऐसे फोर में से फाइव में से फोर घटाते वन, या कि अगले में से पिछला घटाना है, जो अगला नंबर आएगा नेक्स्ट नंबर उसमें से आपको पीछे का नंबर घटाना है, मीन्स कॉन्जिक्यूटिव ही टर्म्स लेने हैं आपको। अगला देखते हैं सिक्स में से फाइव गया कितना है, वन आया। तो सभी में आप देख रहे होंगे कि जो डिफरेंस आ रहा है वो कैसा है, सेम आ रहा है। ये सेम डिफरेंस जब आता है, जब ये सेम डिफरेंस अगर आता है सभी टर्म्स में, तो वो हमारी सीरीज एक स्पेशल सीरीज हो जाती है, उसको बोलते हैं arithmetic progression बोल देते हैं। इसी तरह से एक और मैं दिखाता हूं आपको, जैसे लिखा हुआ है two four six eight twelve ten twelve fourteen दे रखा है। तो ये टर्म्स लिखे हुए हैं, कई टर्म्स हैं, इन सबको टर्म्स बोला जाता है। देखते हैं किस तरह से। तो लेते हैं पहला डिफरेंस फोर माइनस टू कितना आया, टू आया। इसी तरह से सिक्स माइनस फोर कितना आया, टू आया। एट माइनस सिक्स कितना है, टू आया। टेन माइनस एट टू आया। देखिए सबका डिफरेंस कैसा आ रहा है, सेम आ रहा है, चाहे कुछ भी आए, थ्री आए फोर आए, लेकिन आना कैसे चाहिए, सेम आना चाहिए। तो उसको जो है क्या बोल देते हैं, arithmetic progression बोल देते हैं। ये तो आपको क्लियर हो गया कि ऐसी सीरीज जिसमें कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स में डिफरेंस हमेशा अगर सेम होगा तो उसको arithmetic progression बोलेंगे। लेकिन ये डिफरेंस पॉजिटिव का भी हो सकता है, निगेटिव का भी हो सकता है, मीन्स इनका इंक्रीजिंग ऑर्डर प्लस का भी हो सकता है और डिक्रीजिंग ऑर्डर भी हो सकता है। मीन्स ये घट भी सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिखूं यहाँ पे eight six four two ज़ीरो, निगेटिव टू, निगेटिव फोर। तो ये भी arthmetic progression होगा क्योंकि इसमें भी सभी टर्म्स में डिफरेंस अगर मैं निकालूंगा तो कितना आएगा, सेम आएगा। देखिए कितना आ रहा है, सेम आ रहा है, तो मीन्स ये भी कैसा है, arthmetic progression है, यानी इसको शॉर्ट में मैं बोलता हूँ एपी, तो ये एपी होगी। ठीक, इसी तरह से एक और आते हैं, मैंने यहाँ लिख रखा है एक और एग्जाम्पल, जैसे ये है तो फोर माइनस टू, टू आया, फाइव माइनस फोर कितना आ रहा है, वन आ रहा है। तो ये एपी नहीं है क्योंकि इसमें जो है कॉमन डिफरेंस सेम नहीं, इसको कॉमन डिफरेंस बोला जाता है, जो हम लोग डिफरेंस यहाँ पे निकालते हैं, तो ये सेम नहीं आ रहा है, इसका मतलब ये है कि एपी नहीं है। तो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि एपी कैसी सीरीज होती है जिसमें इंक्रीज होने का ऑर्डर या डिक्रीज होने का ऑर्डर कांस्टेंट होता है, यानी एक नंबर उसमें हमेशा ऐड होता रहेगा या फिर कोई एक नंबर उसमें से सब्ट्रैक्ट होता रहेगा, उसको एपी बोलते हैं। तो इसमें एक नंबर क्या आ रहा था, निगेटिव टू हो रहा था, हर बार एक नंबर टू क्या सब में से घटाया जा रहा था, उसमें एक ही नंबर प्लस हो रहा था, वो क्या था, टू था। तो ये दोनों एपीज थी। अब स्टार्ट करते हैं इसके आगे बेसिक कॉन्सेप्ट, आखिर इसमें किस चीज़ को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे अभी मैंने आपको एक सीरीज़ यहाँ पे लिख के दिखाई थी, मीन्स एक एपी मैंने आपको यहाँ लिख के दिखाई थी जो कुछ इस तरह से थी। तो इसमें जो फर्स्ट नंबर होता है, जो फर्स्ट होता है, इनको टर्म्स बोलते हैं। जितने नंबर आपको दिख रहे हैं ये सब टर्म्स हैं, इन सब का नाम होता है। पहले वाले का A one, A two, A three, A four, A five, A six बोला जाता है इनको टर्म्स को। स्पेशली जो पहला टर्म होता है इसको सिर्फ ए से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, ज़्यादातर ए से ही हम लोग इसको रिप्रेजेंट करेंगे, इज द फर्स्ट टर्म इसको बोल देंगे। इसी तरह से जो हम लोग यहाँ डिफरेंस निकालते हैं, जैसे हम लोग घटाते नहीं A two minus A one, जो डिफरेंस हम लोग देते हैं फोर माइनस टू, जैसे अभी मैंने डिफरेंस लिया था, तो इसको अगर लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे कि A two minus A one mean second term में से मैंने, मैंने फर्स्ट टर्म घटाया, तो जो रिजल्ट आएगा वो कॉमन डिफरेंस होगा, उसको रिप्रेजेंट किया था यहाँ पे डी से, कॉमन डिफरेंस इसको बोला जाता है। ठीक है, तो एपी में क्या ये टर्म्स होते हैं, इनका नाम होता है हर एक टर्म्स का, A one, A two, A three, A four, A five, six, एक तरह से आगे बहुत से इसमें टर्म्स आ सकते हैं। और स्पेशली जो फर्स्ट टर्म होता है उसको ए से रिप्रेजेंट किया जाता है, और जो इसमें डिफरेंस चलता होता है मीन्स क्या नंबर ऐड हो रहा है, क्या नंबर इसमें सब्ट्रैक्ट हो रहा है, उसको रिप्रेजेंट किया जाता है डी से। और निकालने का तरीका क्या होगा, A two minus A one से हम लोग वहाँ पे डी निकाल सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज नंबर 5.1 में क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, ये थोड़ा प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन है, इसे लैंग्वेज में है, इसलिए अभी मैं क्वेश्चन स्टार्ट नहीं कर, सेकंड क्वेश्चन स्टार्ट कर रहा हूँ। सेकंड क्वेश्चन आपको जल्दी समझ में आएगा और चैप्टर में भी इंटरेस्ट आपको आएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन कुछ इस तरह से, write first four terms of AP. तो मुझे एपी यानी arthmetic progression की स्टार्टिंग के सिर्फ फोर टर्म्स लिखने हैं, यानी कि सीरीज जो होती है इसमें बहुत से टर्म्स होते हैं, लेकिन मुझे शुरू के सिर्फ चार टर्म यहाँ पर लिख के दिखाने हैं।
और गिवन क्या क्या यहाँ पे ए और डी मुझे गिवन है। ए क्या होता है फर्स्ट टर्म, और डी जो होता है कॉमन डिफरेंस, या आप ये कह सकते हैं कि किस वैल्यू से वो इंक्रीज हो रहा है, किस वैल्यू से डिक्रीज हो रहा है, मीन्स क्या नंबर उसमें ऐड हो रहा है और क्या नंबर उसमें सब्ट्रैक्ट हो रहा है। अगर ये डी पॉजिटिव का है इसका मतलब ये है कि नंबर टेन प्लस होगा। अगर डी हमारा यहाँ पे निगेटिव का है इसका मतलब है कि वहाँ पे वो वैल्यू सब्ट्रैक्ट होगी। तो फर्स्ट टर्म मैं लिख देता हूँ। देखिए टर्म्स क्या होते हैं, ए वन होता है, ए टू होता है, ए थ्री होता है, ए फोर होता है, ऐसे बहुत से टर्म्स होते हैं। मुझे कितने लिखने हैं, फोर। ये लाइन अगर ना लिखें तब भी चलेगा, मैं सिर्फ समझाने के लिए लिख रहा हूँ कि मैं टर्म्स निकाल रहा हूँ। तो फर्स्ट टर्म लिखता हूँ टेन, अगला टर्म कितना होगा, देखिए डी कितना है, पॉजिटिव टेन है, यानी कि टी जो है ऐड होगा। हमेशा डी ऐड होना है, अगर माइनस हो तो सब्ट्रैक्ट होगा, प्लस है तो ऐड होगा। मीन्स ये वैल्यू वो वैल्यू है जो हर एक टर्म में प्लस हो रही है। तो यहाँ पे ये टेन दे रखा है प्लस का, इसलिए मैं यहाँ पे टेन जोड़ूंगा। टेन में जो पीछे वाला टर्म है तो कितना रिजल्ट आएगा, ट्वेंटी आ जाएगा। इसके बाद ट्वेंटी में फिर टेन जोड़ेंगे थर्टी आ जाएगा, और थर्टी में फिर टेन जोड़ेंगे फोर्टी हो जाएगा। इस तरह से आगे चलते जाएंगे। मुझे सिर्फ फोर टर्म्स लिखे थे, मैंने फोर यहाँ पे टर्म्स लिख दिए। इसी तरह से आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ज़्यादा ही ईजी है क्योंकि वहाँ पे कॉमन डिफरेंस मीन्स जो इंक्रीजिंग ऑर्डर है वो कितना है, सिर्फ ज़ीरो है। तो हम लोग पहला टर्म लिखेंगे, अगली बार कितना जोड़ेंगे, ज़ीरो जोड़ेंगे। ये याद रखिएगा, अगर हमारा कॉमन डिफरेंस ज़ीरो आता है तब भी उसको एपी बोला जाएगा। तो यहाँ पे इंक्रीजिंग ऑर्डर कितना था, सिर्फ ज़ीरो था, मीन्स हर एक टर्म में सिर्फ ज़ीरो ही ऐड करना था, तो ज़ीरो ऐड करेंगे कोई चेंजेस ही नहीं आएंगे, लेकिन एपी बोली जाएगी। अब स्टार्ट करते हैं। तो थर्ड पार्ट में फर्स्ट टर्म दे रखा है फोर, कॉमन डिफरेंस कितना दे रखा है माइनस थ्री, यानी इस बार हमारी जो टर्म्स होंगे उनकी वैल्यू बढ़ेगी नहीं घटेगी, और हर बार कितनी घटेगी, निगेटिव थ्री आई थ्री हमेशा मुझे डिक्रीज करना है क्योंकि डी इज पॉजिटिव नहीं है, इस बार हमारा कैसा है माइनस का है। तो लिख देते हैं फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म हमारे पास फोर आ चुका है और डी कितना है माइनस थ्री, यानी इस बार फोर इंक्रीज नहीं करेगा डिक्रीज करेगा। कितना डिक्रीज करेगा, निगेटिव थ्री, तो मुझे फोर में से तीन क्या है घटा देना है तो एक आ जाएगा। अगली अब फिर मुझे वन में से थ्री घटाना है तो कितना आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। अब मुझे फिर से निगेटिव टू में से निगेटिव थ्री घटाना है तो निगेटिव फाइव आ जाएगा। स्टार्टिंग में फोर ही टर्म्स लिखने थे जो कंप्लीट हो चुके हैं। अब आते हैं फोर्थ पार्ट पे। तो फोर्थ पार्ट ने मुझे यहाँ पे ए दे रखा है माइनस वन में फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म जो होगा इस बार डी जो है हमारा कितना है वन अपॉइंट टू, वो भी प्लस का, तो यानी कि मुझे निगेटिव वन में वन अपॉइंट टू ऐड करना है। तो निगेटिव वन में अगर वन ऐड करूंगा तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन अपॉइंट टू। अगली बार फिर से वन अपॉइंट टू इसमें ऐड करेंगे इस वैल्यू में तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, और जीरो में वन अपॉइंट टू ऐड करेंगे तो वन अपॉइंट टू हो जाएगा। इस तरह से फोर टर्म्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। इसी एक और क्वेश्चन है फिफ्थ, आप लोग लगाइएगा, इजी क्वेश्चन है। अब स्टार्ट करता हूँ क्वेश्चन नंबर थर्ड।
तो स्टार्ट करते हैं थर्ड क्वेश्चन। तो क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा इजी है। फॉर द फ्लोइंग एपीज, यहाँ एपीज गिवन है और करना क्या है, write the first term and common difference. तो मुझे यहाँ पे फर्स्ट टर्म लिखना है। फर्स्ट टर्म तो पता ही है कौन सा होता है, जो पहले नज़र आता है वो फर्स्ट टर्म होता है, लिख दिया मैंने। कॉमन डिफरेंस को रिप्रेजेंट किया था डी से, और निकालने का तरीका होता है A two minus A one. A two means second term, A one means first term. तो ए टू हमारे पास कितना है, वन है, ए वन कितना है, थ्री है, घटा दीजिए, आंसर आ जाएगा। सेकेंड पार्ट पे आते हैं। फर्स्ट टर्म जो आपको दिख रहा है पहली वैल्यू इज नेगेटिव फाइव, और डी निकालते कैसे, A two minus A one में सेकेंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को मैं कर दूंगा माइनस, तो माइनस कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये प्लस का हो गया, तो आंसर कितना आ गया, फोर आ गया। काफ़ी ईजी है, आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह से बाकी पार्ट हैं, थर्ड और फोर्थ पार्ट आप लगाइएगा, लग जाएंगे, वो आपके होमवर्क में रहेंगे। तो स्टार्ट करता हूँ क्वेश्चन नंबर फोर। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, काफ़ी ईजी है। सबसे पहली बात, which of the following are APs. सबसे पहले यहाँ जो सीरीज दे रखी है, पहचानना है कि एपी है या नहीं, और अगर एपी है, if they are AP and AP, तो फाइंड कॉमन डिफरेंस। मुझे कॉमन डिफरेंस निकालना है, उसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं, डी से रिप्रेजेंट करते हैं, और निकालते कैसे हैं, A two minus A one. उसके साथ में यहाँ पे write the three more terms, उसके आगे के तीन और मोर टर्म्स लिखने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले कैसे पहचाने एपी है, तो एपी का कॉन्सेप्ट हम लोग जानते हैं कि हर एक टर्म में, हर एक कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स में अगर डिफरेंस बराबर आता है तो वो जो है एपी होती है। चलिए डिफरेंस निकालते हैं हम लोग, यहाँ पे डी से रिप्रेजेंट करते हैं, और डिफरेंस कैसे निकालते हैं, A two minus A one. तो इस तरह से मैं एक लिख के दिखाता हूँ। तो पहले लेते हैं स्टार्टिंग के दो टर्म्स, फोर माइनस का टू कितना आ गया, टू आ गया। इसी तरह से आगे का लेते हैं, आगे कौन से लेंगे, देखिए लेने सारे टर्म्स हैं, ऐसा नहीं कि स्टार्टिंग है, क्योंकि क्या चेक करना है आपको, यहाँ कोई डी निकालना नहीं है अभी, अभी चेक करना है। तो वहाँ पे हर एक टर्म में डिफरेंस कैसा सेम आना चाहिए। तो अगला डिफरेंस निकालते हैं, अब क्या लेंगे एट माइनस फोर, इस बार कितना आ गया, फोर आ गया। पहले आया टू, अब आया फोर, इसका मतलब ये है कि कॉमन डिफरेंस सेम नहीं है, इसका मतलब ये एपी नहीं है। तो यानी आंसर क्या लिखेंगे, नो, एपी नहीं है, तो आगे लगाने नहीं है। तो इसलिए स्टार्ट करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन। तो मैंने सेकंड पार्ट यहाँ नोट कर लिया है, ये एक सीरीज दे रखी है यहाँ पे, पहला टर्म टू है, फाइव बाई टू है, थ्री है, सेवन बाई टू है। पहले पहचानना है कि एपी है या नहीं, उसके लिए डिफरेंस सबका बराबर होना चाहिए। डिफरेंस कैसे निकाल दें, A two minus A one से स्टार्टिंग की जाती है, तो यानी कि ए टू कितना है सेकेंड टर्म, और ये कितना है टू, घटा दिया, कितना आ गया वन अपॉइंट टू, एलसीएम लेंगे फोर आएगा, फाइव आएगा, वन अपॉइंट टू आ जाएगा, सिंपल सा है। अब अगला डिफरेंस निकालते, सारे डिफरेंस निकालने, अगला डिफरेंस लेंगे, अगले दो टर्म्स लेंगे, यानी पहला दूसरा लिया, अब तीसरा दूसरा लेंगे। तो three minus five by two लेता हूँ, इसको भी घटाता हूँ, एलसीएम लूंगा, कितना आएगा, सिक्स आएगा, सिक्स में फाइव के वन अपॉइंट टू, सेम आ रहा है। अगला निकालते हैं, अब लेते हैं ये डिफरेंस लेते हैं, तो अगला डिफरेंस कैसे निकालेंगे, सेवन अपॉइंट टू माइनस, देखिए सारे डिफरेंस लेने हैं, मतलब जितने टर्म्स हैं सबका डिफरेंस चेक करना है। इस बार देखिए कितना आ रहा है, सिक्स आएगा, सेवन में सिक्स गया, वन अपॉइंट टू, सेम आ रहा है।
सारे के सारे टर्म्स में डिफरेंस कैसा आ रहा है, सेम आ रहा है। याद रखिए कॉन्जिक्यूटिव ही टर्म्स लेने हैं, ऐसा नहीं करना है कि तीसरा और पहला ले लिया, ऐसा नहीं करना है। आपको कॉन्जिक्यूटिव टर्म्स लेने हैं और सबका डिफरेंस निकालना है, और अगर सेम आता है तो यस एपी, एपी तो हो गई, लेकिन अब मुझे क्या लिखना है, कॉमन डिफरेंस लिखना है, जो कि यहाँ तो निकाल ही चुका हूँ, ये भी आंसर हो गया है। लेकिन साथ में मुझे एक और काम करना है, write the three more terms, इसके आगे कि मुझे तीन टर्म्स और लिखने हैं। चलिए उधर बताता हूँ कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले जो टर्म्स मुझे यहाँ पता है वो आप नोट कर लीजिए, ये नोट कर लिया आपने। इसके आगे मुझे तीन टर्म्स लिखने हैं, तो बहुत ईजी है। डी देखिए कितना है, वन अपॉइंट टू प्लस का है या माइनस का है, प्लस का है, बिल्कुल सही है। तो यही वन अपॉइंट टू जो प्लस का है आपको इसमें सिर्फ जोड़ना है, आप जोड़ते जाइए आंसर आता रहेगा। तो यहाँ पे कितना था, सेवन पॉइंट टू था, आप इससे वन पॉइंट टू जोड़िए कितना हो जाएगा, एट पॉइंट टू यानी फोर, तो यहाँ फोर लिख दीजिए। अगला टर्म चाहिए, अब इस बार क्या करेंगे, फोर में फिर जोड़ेंगे, इस बार इसमें जोड़ेंगे वन पॉइंट टू, तो कितना आ जाएगा नाइन पॉइंट टू, तो नाइन पॉइंट टू लिख दीजिए। इसके बाद नाइन पॉइंट टू आ गया, अब इसमें वन पॉइंट टू जोड़िए कितना हो जाएगा टेन पॉइंट टू यानी कि फाइव। तो बस हो गया। नेक्स्ट थ्री टर्म्स मैंने यहाँ निकाल दिए हैं, जो भी यहाँ पे कॉमन डिफरेंस आएगा पॉजिटिव या निगेटिव उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे जोड़ेंगे या घटाएंगे। तो इस हिसाब से हमारे तीन टर्म्स आगे आ चुके हैं। इस हिसाब से और क्वेश्चन इसमें हैं, चलिए मैं वो भी बताता हूँ आपको, और कॉपी पेन रखिए साथ में नोट भी करते रहिए। तो ये सारे क्वेश्चन थे फोर्थ के फर्स्ट सेकंड पार्ट मैंने कंप्लीट करा दिया है, नोट कर लीजिएगा। स्टार्ट करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इस बार जो थर्ड पार्ट है इसमें नंबर पता है, उसी के आगे के क्वेश्चन है, वही चीज़ें फाइंड आउट करनी है। तो first term, second term, third term और फोर्थ टर्म यहाँ मुझे दे रखा है। मुझे पहले पहचानना है कि एपी है या नहीं, तो उसके लिए मैं लेता हूँ difference A two minus A one. तो अगली ये पहले लेता हूँ स्टार्टिंग के दो टर्म्स, निगेटिव थ्री पॉइंट टू में से मैं वन पॉइंट टू माइनस का घटा रहा हूँ, तो कितना आ जाएगा negative three point two plus one one point two. तो सब्ट्रैक्ट करता हूँ, कितना आ जाएगा टू आ जाएगा, ऐसा निगेटिव का आएगा। इसी तरह से अगला निकालता हूँ, अगला मैं कौन सा लूँगा यहाँ पे, अगला लेता हूँ यहाँ पे, चाहे लिखना चाहे ए थ्री माइनस का ए टू निकाल लेता हूँ, निगेटिव फाइव पॉइंट टू माइनस का three point two with negative sign. तो ये मैंने यहाँ पे साइन चेंज कर दिया क्योंकि वो निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव होगा। अब भी आगे निगेटिव टू, ऐसे एक और निकाल दें, जितने टर्म्स हैं इससे निकालना सबका है, A four minus A three, तो negative seven point two minus five point two subtract करेंगे तो वही टू आएगा निगेटिव का। सब सेम आ रहे हैं, जब सेम आ रहा है तो यस इट इज़ एपी। तो एपी तो हो गई, मुझे डिफरेंस लिखना था वो भी आ गया, डी कितना है निगेटिव टू, ये भी आंसर हो गया। लेकिन अब सेकंड स्टेप ये था कि मुझे आगे के तीन टर्म्स और लिखने हैं, तो उसके लिए आप क्या करिए, जो गिवन था पहले आप उसको लिख लीजिए। इसके बाद इतना हो जाने के बाद आपको अगला टर्म निकालने के लिए करना क्या है, जो वैल्यू यहाँ गिवन है उसमें आपको इसका जो डी है वो पुट कर देना है, मीन्स ऐड करना सब्ट्रैक्ट करना डिपेंड होगा उसकी वैल्यू पे कि डी का आगे साइन कितना है। तो डी का साइन यहाँ पे माइनस टू है, इसका मतलब ये है कि मुझे अगला टर्म निकालने के लिए डी घटाना पड़ेगा, माइनस टू है तो घटा देते हैं तो कितना आ जाएगा, 9.2 हो जाएगा, मीन्स 9.2 हो गया अगला टर्म। इसी तरह से अगला लेते हैं, अब निगेटिव 9.2 में फिर से डी कितना, निगेटिव 2 पुट कर देते हैं, निगेटिव 11.2 हो गया। ऐसे अगला कितना हो जाएगा, फिर मैं इसमें से 2 जो है ऐड मतलब घटा दूंगा, निगेटिव 13.2। तो इस तरह से ये क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है, आपको समझ में आ गया होगा। इसमें थोड़े और टिपिकल क्वेश्चन हैं जिसमें बच्चों को थोड़ा सा डाउट होता है, चलिए बताता हूँ इसी तरीके से कैसे उनको लगाना है। चलिए स्टार्ट करते हैं फिफ्थ पार्ट। इसमें दे रखा है फर्स्ट टर्म 3, फिर सेकंड थ्री प्लस थ्री प्लस रूट टू, अब फिर दे रखा है three plus two root two, three plus three root two. तो इसमें ये फोर टर्म्स दे रखे हैं, पहला दूसरा तीसरा चौथा। तो निकालते हैं सबसे पहले कॉमन डिफरेंस। कैसे निकालेंगे, A two minus A one. तो सेकेंड टर्म कौन सा है, ये वाला है, इसमें से 3 घटा दिया मैंने फर्स्ट टर्म, तो ये तो हमारे पास क्या हो गया, 3 3 कट गया, ये रूट टू बचा। इसी तरह से आगे के निकालते हैं, कितना है, three plus two root two minus three plus root two, या कि ब्रैकेट लगा दीजिएगा क्योंकि साइन चेंज होने यहाँ पे, तो प्लीज़ ये चीज़ आ गई, ब्रैकेट मैंने ओपन कर दिया, 3 3 फिर से कट हो गया यहाँ पे, और बचा कितना, two root two minus root two. तो कितना बचेगा बताइए, टू रूट टू में से रूट टू घटा दूंगा मैं। बहुत लोगों का आंसर 2 आ रहा होगा, 2 आंसर रॉन्ग है, root two is a right answer. कैसे, टू रूट टू मतलब ये रूट टू कितने क्वांटिटी में 2 है, एक रूट टू मैंने यहाँ से घटा दिया तो बचेगा कितना, एक रूट टू बच जाएगा, सीधी सी बात है। तो इस तरह से आगे भी ऐसे लगा लेंगे, उसका भी कॉमन डिफरेंस सेम आएगा, तो यानी कि हमारा आंसर कैसा हो जाएगा, यस हो जाएगा, और यस ए पी। अब आगे की मुझे निकालने 3 टर्म्स, मैं वो निकाल के जल्दी जल्दी दिखा देता हूँ। ठीक, अब कितना डिफरेंस आ रहा है, रूट टू का आ रहा है, कैसा प्लस का आ रहा है, यानी मुझे इस बार रूट टू जोड़ना है तो जोड़ देते हैं। इसमें जब जोड़ेंगे रूट टू तो कितना, फोर रूट टू हो जाएगा, फिर रूट टू जोड़ेंगे फाइव रूट टू हो जाएगा। कैसे, मैं लिख के दिखा देता हूँ एक बार। थ्री प्लस थ्री रूट टू था, तो एक रूट टू इसमें जब जोड़ेंगे तो ये थ्री रूट टू है, ये एक रूट टू और आ गया तो कितना हो जाएगा, फोर रूट टू हो जाएगा। बस इसी तरह से एक और रूट टू इसमें जोड़ दीजिए और हमारा आंसर कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से लगाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं एक और क्वेश्चन। तो एक और क्वेश्चन लेता हूँ यहाँ पे। याद रखिएगा जो मैं सिखा रहा हूँ ये काफ़ी ज़्यादा बेसिक क्वेश्चन तो है, लेकिन इनमें से एक क्वेश्चन मिल जाता है, ज़्यादा एमसीक्यू मिलता है, लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट है। अगर आपको ये क्लियर होगा तभी आपको आगे इंटरेस्ट आएगा क्वेश्चंस को लगाने में। तो इसमें सीरीज दे रखी है, बताना है कि एपी है या नहीं एपी है। काफ़ी बच्चों को इसमें कंफ्यूजन आता है, पूछते ज़रूर हैं कि सर ये कैसे क्वेश्चन लगेगा। चलिए बताता हूँ कैसे लगाना है। तो सबसे पहले बात है यहाँ पे जो नंबर दे रखे हैं इनको पहले सिंप्लीफाई कर लेंगे। तो सिंप्लीफाई करने के लिए मैं इनको लिख देता हूँ कुछ और चेंज करके। तो रूट एट को क्या लिख सकते हैं, टू रूट टू, इसको क्या लिख सकते हैं, थ्री रूट टू, इसको लिख सकते हैं फोर रूट टू। क्लियर हुआ कैसे किया मैंने बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने ऐसे किया है, जैसे रूट एट था तो मैंने यहाँ पे अंदर फैक्टर कर लिए two into two into two.
तो हम लोग जानते हैं स्क्वायर रूट के अंदर जिसका पेयर बन जाता है वो बाहर आ जाता है, तो दो का पेयर बन चुका है तो ये बाहर आ जाएगा, सिंगल हो गए और रूट टू बच जाएगा। इसी तरह से यहाँ एटीन था तो three into three into two लिख सकता था मैं, तो पेयर थ्री का बन गया है तो थ्री बाहर आ जाएगा। ऐसे यहाँ पे फोर का पेयर बन जाएगा, बाहर आ जाएगा। तो ये चीज़ आ गई है। अब चेक करते हैं कि ये एपी है या नहीं, तो निकाल लेते हैं इन सबका difference A two minus A one, तो two root two minus root two, तो कितना आएगा टू रूट टू, कितने हैं दो रूट टू, ये एक रूट टू है, घटाएंगे तो एक रूट टू बच जाएगा। अगला निकालते हैं A three minus A two, तो यानी अगला टर्म लेता हूँ मैं three root two minus two root two, तो कितने हैं तीन है, ये दो हैं, तो जब एक दो रूट टू घट जाएंगे तो एक रूट टू बच जाएगा। तो ऐसे अगला निकालते हैं तो four root two minus three root two, तो कितना रूट टू हो जाएगा, सबका सेम आ रहा है, तो सेम आ रहा है तो यस एपी तो हो गई है। तो इसके बाद मुझे क्या करना है, मुझे निकालने हैं आगे के तीन टर्म्स, तो उसके लिए क्या करेंगे, जो सिंपल करके लिखा था ना पहले आप उसको लिख लेंगे, ठीक। अब यहाँ पे d जो आ रहा है कितना आ रहा है, रूट टू आ रहा है, यानी रूट टू प्लस होना, क्यों प्लस का रूट टू आया है, तो रूट टू इसमें जोड़ दीजिए तो कितना हो जाएगा फाइव रूट टू, फिर रूट टू जोड़िए सिक्स रूट टू, फिर जोड़िए सेवन रूट टू। तो ये आगे के तीन टर्म्स तो आ गए, लेकिन आंसर लिखेंगे उसी फॉर्म में जिस फॉर्म में क्वेश्चन था। तो पहुंच जाते हैं वापस, इसको चेंज करके उसी फॉर्म में लिख देते हैं। स्टार्टिंग के फोर टर्म्स तो लिख दिए, लेकिन आगे क्या आएंगे फाइव रूट टू कैसे लिखेंगे, बहुत ईजी है, फाइव जाएगा अंदर तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव टू ज़ा कितना होता है फिफ्टी होता है, सिक्स जाएगा अंदर थर्टी सिक्स हो जाएगा, थर्टी सिक्स टू ज़ा सेवेंटी टू, ऐसे सेवन अंदर जाएगा स्क्वायर हो जाएगा फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन टू ज़ा नाइन्टी एट। तो ये हमारा आंसर कंप्लीट हो चुका है। कॉपी पेन रखा करिए, साथ में लिखते रहा करिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ। तो ये एक्सरसाइज पूरी आपकी एक वीडियो में कंप्लीट हो चुकी है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एक्सरसाइज के साथ।